हेलो दोस्तों, आपका हमारे इस चैनल में स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि हम ऑटोमेटिक जब ड्राइव करते हैं, ऑटोमेटिक जो हमारी रिकॉर्डिंग है, लॉग फाइल रिकॉर्डिंग है, वो कैसे स्टार्ट होती है। अगर हम किसी स्क्रिप्ट के द्वारा ड्राइव कर रहे हैं तो हमारी जो ऑटोमेटिक रिकॉर्डिंग है और लॉग फाइल स्टॉप जो ऑटोमेटिक हो जाती है वो किस तरीके से होती है, वो स्क्रिप्ट कैसे बनती है और उस ड्राइव को हम कैसे करते हैं उसे जानेंगे। क्योंकि इस चीज़ के लिए काफ़ी लोगों के कमेंट आए हैं कि हम ऑटोमेटिक ड्राइव कैसे कर सकते हैं कि हमें बार-बार एंटर प्रेस ना करना पड़े, मीन्स अगर हमें लॉग फाइल स्टॉप या स्टार्ट बार-बार ना करनी पड़े। ठीक है, तो उसके लिए हम डायरेक्ट एक स्क्रिप्ट बना के दिखाते हैं जिसमें वो स्क्रिप्ट चलाने के बाद आपकी जो लॉग फाइल्स होंगी वो ऑटोमेटिकली स्टोर होती रहेंगी। ठीक है, स्टार्ट होगी, स्टॉप होगी, स्टार्ट होगी और स्टॉप होगी। ठीक है, तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि हम उस स्क्रिप्ट को बनाते कैसे हैं। देखिए, सबसे पहले हमें करना क्या है, कंट्रोल एंड कॉन्फ़िगरेशन में जाएंगे। यहाँ से आप देख रहे हैं नीचे एक वर्क स्पेस बना हुआ है कंट्रोल एंड कॉन्फ़िगरेशन का। ठीक है, आप यहाँ से भी इसमें जा सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे आ जाएगा, या फिर आप वहीं जहाँ पर आपने ये वर्क स्पेस बनाया हुआ है ड्राइव करने के लिए, जिस भी टेक्नोलॉजी की आप ड्राइव कर रहे हैं वहीं पर आप खोल सकते हैं। यहाँ पे ऊपर कंट्रोल ऑप्शन देख रहे होंगे, उसमें जाएंगे तो आपको ये सर्विस कंट्रोल डिज़ाइनर दिख जाएगा। ठीक है, इसमें क्या करेंगे, आप क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए आपके सामने ये ओपन हो गया है। ठीक है, इसे आप क्या करेंगे, मैक्सिमाइज कर लेंगे। ठीक है, इस तरीके से आप यहाँ पे इसे ओपन करके यहाँ पर भी बना सकते हैं। ठीक है, इससे अच्छा मैं आपको बता देता हूँ, हमें यहाँ पे नीचे जो दिया हुआ है मैं वहीं पे जाकर आपको बना के दिखा देता हूँ। ठीक है, तो हम आज शॉर्ट कॉल की बनाते हैं, शॉर्ट कॉल की स्क्रिप्ट बना के दिखाएंगे उस और उससे ड्राइव कैसे करेंगे ये भी दिखाएंगे, जिसमें ऑटोमेटिकली रिकॉर्डिंग होती रहे। ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, अपने कंट्रोल फ्लो में जाना है। ठीक है, यहाँ से आप यहाँ पे देख रहे हैं वाइल लूप, हमें सबसे पहले यहाँ से वाइल लूप सेलेक्ट करना है और यहाँ पे छोड़ देना है इसे। ठीक है, लेफ्ट की यहाँ पे प्रेस करके रखनी है, वाइल लूप पर जाना है, यहाँ से इसे सेलेक्ट करना है और वहाँ पे ले जाके छोड़ देना है। अब यहाँ पे देख रहे होंगे एक रेड कलर का एक मार्क आ गया है। ठीक है, इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे राइट में देख रहे हैं, यहाँ पे एक बॉक्स बना हुआ है इटरेशन। इसमें आप कितनी टाइम्स कॉल लगाना चाह रहे हैं, तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा कर लें। मैं इसे नाइन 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 कर देता हूँ। ठीक है, आप जितना चाहें उतना कर सकते हैं, कितने टाइम्स कॉल लगाना चाह रहे हैं। उसके बाद क्या करना है, आप क्या करते हैं, डायल करते हैं। फ़ोन लगाना है तो डायल करना पड़ेगा, उसके लिए आपको वॉइस में जाना होगा। वॉइस में आपको यहाँ पे डायल का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से इसे लेफ्ट की दबाएंगे, इसे यहाँ से पिक करेंगे और यहाँ पर ले जाकर छोड़ देंगे। ठीक है, डायल आपने छोड़ दिया है। डायल में क्लिक करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे एक फ़ोन नंबर फिल करना होगा। पहले मैं स्क्रिप्ट को एक नाम दे देना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे न्यू पर जाएंगे और एक नाम दे देंगे इसे, जैसे मैं दे देता हूँ short call auto S C R I पी टी स्क्रिप्ट, ठीक है। और मैं क्या करूँगा, यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा मैं इसे, ठीक है। अप्लाई कर दिया है, ठीक है, मैंने इसे नाम दे दिया है, अप्लाई कर दिया। और यहाँ पे टेलीफोन नंबर जिस पे भी कॉल लगानी है उस टेलीफोन नंबर को फिल कर देना है। यहाँ पे नीचे देख रहे हैं आप, ये आ गया। यहाँ पे इस टेलीफोन नंबर को फिल कर देना है जिस पे भी आपको कॉल लगानी है, जो भी आपका टोल फ्री नंबर हो उसे फिल कर देना और अप्लाई कर देना है, ठीक है। ये हो गया इतना काम। अब क्या करना है आपको, सेकंड में हमें करना क्या है, डायल करने के बाद आपको वेट करना है, यानी कितनी देर कॉल चलानी है वो आपको, ठीक है। डेढ़ मिनट की कॉल लगानी है, तीन मिनट की लगानी है, जितनी भी, या नाइन्टी सेकेंड जितनी भी लगानी है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वेट। वेट के लिए आप फिर से कंट्रोल में जाएंगे, यहाँ से वेट सेलेक्ट करेंगे और इसके नीचे लाके छोड़ देंगे। इस पर डबल क्लिक करेंगे तो राइट में आप यहाँ पे देख रहे हैं ड्यूरेशन आ रहा है। ड्यूरेशन में आप मैं नाइन्टी, अगर नाइन्टी सेकेंड की कॉल लगाना चाह रहा हूँ, यानी थर्ड डेढ़ मिनट की स्क्रिप्ट बनाना चाह रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे वन फिल करूँगा और इधर थ्री जीरो फिल कर दूँगा, थ्री जीरो, ठीक है। ये हो गया है मेरा डेढ़ मिनट, ठीक। उसके बाद अब फिर वहीं चलते हैं। अब क्या करना है, मुझे कॉल को कट करना है, डिसकनेक्ट करना है, यानी हैंग अप करना है। उसके लिए फिर मैं वॉइस में जाऊंगा और यहाँ से हैंग अप सेलेक्ट करूँगा और इसे यहाँ पर छोड़ दूंगा, ठीक है। अब ये क्या होगा, मेरा हैंग अप हो जाएगा। हैंग अप के बाद कितनी देर फिर वेट करने के बाद हमारी कॉल दोबारा से लगेगी, तो वो मैं टाइम दस सेकंड का दे दे रहा हूँ कि डेढ़ मिनट कॉल चलने के बाद दस सेकंड क्या होगा, वेट होगा, फिर दोबारा से कॉल लग जाएगी, ठीक है। तो फिर मैं वेट पे जाऊँगा, कंट्रोल में जाऊँगा, यहाँ से वेट सेलेक्ट करूँगा और इसमें लगा दूंगा, ठीक है। अब मुझे इस वेट में कितना टाइम फिल करना है, दस सेकेंड। यहाँ पे मैं दस सेकेंड फिल कर देता हूँ, ठीक है। अब ये मेरा दस सेकंड फिल हो गया, यानी ये मेरी स्क्रिप्ट एक सिंपल स्क्रिप्ट बन गई है। यानी इसमें अभी ऑटोमेटिकली कॉल स्टार्ट नहीं होगी, सिर्फ इसे चला के हम मैनुअली रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते हैं और मैनुअली स्टॉप कर सकते हैं, ठीक है। अगर इससे ऑटोमेटिकली रिकॉर्डिंग बनाना है तो वो कैसे बनेगा और ऑटोमेटिकली लॉग फाइल हमारी सेव हो जाए, उसके लिए हमें कंट्रोल में जाना होगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं स्टार्ट रिकॉर्डिंग और स्टॉप रिकॉर्डिंग दो फंक्शंस हैं। मैं स्टार्ट रिकॉर्डिंग का सेलेक्ट करूंगा और इसे ऊपर सबसे ऊपर ऐड कर दूंगा, ठीक है। इसी तरीके से मैं यहाँ से स्टॉप रिकॉर्डिंग लूँगा और इसे सबसे नीचे लगा दूंगा, ठीक है। अब इस स्टॉप रिकॉर्डिंग वाले पे मैं डबल क्लिक करूंगा तो राइट में आप देख रहे होंगे यहाँ पे ऊपर, यहाँ पे एक रिकॉर्डिंग वाला ऑप्शन रेड हो रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क आएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये सेलेक्ट करने के लिए आएगा स्टार्ट रिकॉर्डिंग एक्टिविटी वन, इसे आपको सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, एक बार चेक कर लेना है कि जो आपकी स्क्रिप्ट है वो सही बनी है या नहीं। तो उसके लिए आपको स्क्रिप्ट ऑप्शन ऊपर देख रहे हैं उसमें जाएंगे और यहाँ पे वैलिडेट करके देख लेंगे, वैलिडेट।
देखिए हमारी जो स्क्रिप्ट बनी है वो करेक्ट है, उसमें कोई भी एरर नहीं है, ठीक है। और अब करेंगे क्या, आप इसे सेव कर लेंगे। मैं फाइल में जाऊंगा, यहाँ पे सेव एज पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे मैं नाम दे दूंगा इसे, जहाँ पे भी चाहूँगा short call, short call auto script, ठीक है। नाम देने के बाद जहाँ पे आप सेव करना चाहें वहाँ कर दें। मैं डी फोल्डर में, मेरा एक स्क्रिप्ट फोल्डर है, मैं उसमें इसे सेव कर देता हूँ, ठीक है। नाम देने के बाद क्या करना है, आप यहाँ पे नीचे देख रहे हैं रीडिस्ट्रीब्यूटेबल पे आपको क्लिक कर देना है, ताकि अगर आप किसी दूसरे को शेयर करना चाहें तो वो भी इस इस स्क्रिप्ट को चला सके, ठीक है। अगर आप इसे नहीं कनेक्ट नहीं करते हैं, सेलेक्ट नहीं करते हैं, तो दूसरा बंदा इसको अपने टेम्स के अंदर प्ले नहीं कर सकता है। उसके बाद आपको सेव कर देना है, ठीक है। अब करना क्या है, देखिए ये आपकी स्क्रिप्ट बन गई है। आप चाहें तो इसे एक बार रन करा कर देख सकते हैं। देखिए अपनी किट यहाँ पे जो आपके यूई हैं और जीपीएस है वो कनेक्ट करना है। देखिए मेरे सभी पैरामीटर सभी सोप हो रहे हैं, यानी मेरा जो हैंडसेट है, मोबाइल है और जीपीएस है वो कनेक्टेड है, ठीक है। तो मुझे करना क्या है, जो मैंने स्क्रिप्ट बनाई है, आप यहीं पे स्क्रिप्ट पे जाएंगे और रन देख रहे होंगे, रन पे क्लिक करेंगे। देखिए रन पे क्लिक करा,
Call in call attempt.
ये मेरी स्क्रिप्ट चल गई है, देखिए, ठीक है।
Call established.
अब आप यहाँ पे टाइम देखिए, डेढ़ मिनट टाइम चलने के बाद क्या होगा, ये स्क्रिप्ट ऑटोमेटिकली यानी जो कॉल होगी वो एंड हो जाएगी। उसके बाद टेन मिनट्स का वेट होगा। मेरी रिकॉर्डिंग नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली रिकॉर्डिंग चल रही है, ठीक है। मेरी जो रिकॉर्डिंग है वो चल गई है। अब डेढ़ मिनट का यहाँ पे आप टाइम देखते रहिए। जब डेढ़ मिनट हो जाएगी यानी नाइन्टी सेकेंड हो जाएंगी, वन मिनट थर्टी सेकेंड हो जाएंगी, ये कॉल ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाएगी और आपकी जो लॉग फाइल होगी वो ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगी। इससे क्या होता है, जो आपके इवेंट्स होते हैं, कॉल अटैम्प्ट हुआ, कॉल एस्टेब्लिश हुआ, कॉल सेटअप हुआ, ये सभी में मतलब डिफरेंस नहीं रहता है। कभी कभी क्या होता है, कॉल अटैम्प्ट ज़्यादा हो जाते हैं, कॉल एस्टेब्लिश कम हो जाते हैं, कॉल एंड ज़्यादा हो जाते हैं। इस तरीके से इसमें इश्यू नहीं रहता है, ठीक है। जब आपकी रिपोर्ट निकलती है तो सभी की जो काउंटिंग होती है वो इक्वल होती है, इस तरीके से आपकी जो ड्राइव करने में, ठीक है, ऑटोमेटिकली रिकॉर्डिंग होती रहती है, तो उसमें जो आपके इवेंट्स होते हैं वो भी कोई भी नहीं छूट पाता है। देखिए एक मिनट टेन सेकेंड हो गए हैं, जैसे ही वन मिनट थर्टी सेकेंड होगा ये ऑटोमेटिकली कॉल एंड हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे आप टाइम भी देख रहे हैं कितना है, वन मिनट थर्टी सेकेंड पे कॉल ऑटोमेटिकली एंड हो जाएगी। समरी में देख सकते हैं आप, आपकी सक्सेस कॉल एक हो गई है, डायल भी कॉल एक हुई थी।
Call end.
देखिए आपकी कॉल एंड हो गई है।
ठीक है, दस मिनट का वेट होगा, यहाँ पे दिया हुआ है, देख सकते हैं। दस मिनट के वेट होने के बाद आपकी ये कॉल ऑटोमेटिकली दोबारा से लग जाएगी।
Call initi call attempt.
देखिए
Call established.
कॉल आपके दोबारा से लग गई है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। स्टार्ट रिकॉर्डिंग टू यानी दूसरी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है। पहली रिकॉर्डिंग यानी पहली लॉग की थी, डायल कितनी बार हो गया, दूसरी कॉल है ये, वेट टू टू टाइम्स हो गया, हैंगअप एक हुआ है। ठीक है, आप यहाँ पे सभी पैरामीटर्स भी चेक करते हैं, यहाँ पे पैरामीटर्स देख सकते हैं आपकी कॉल चल रही है, पैरामीटर्स सभी शो कर रहे हैं। ये क्वालिटी है टू जी की, यहाँ पे आप परसेंटेज में दिखा रहा है क्वालिटी को, इसे आप चेंज करना चाहें यानी डेसिमल में चेंज करना चाहें, राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे, ठीक है, कंटेंट सेल कंटेंट में जाएंगे, कॉलम नंबर थ्री था, थ्री में जाएंगे, आर एक्स क्वालिटी परसेंटेज में दी हुई है, डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और जो परसेंटेज में आपकी क्वालिटी दी हुई है उससे ऊपर जाएंगे, यहाँ पे क्वालिटी आपकी इसे सेलेक्ट करेंगे और अप्लाई कर देंगे, ओके कर देंगे, फिर से ओके कर देना है।
GPS position valid.
आपकी देखिए जो क्वालिटी है वो डेसिमल में आ गई है। ठीक है, इस तरीके से आप ऑटोमेटिकली रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब मैं इसे वहाँ से लॉग फाइल को यहाँ से इस जो आपकी स्क्रिप्ट बनाई थी उसे स्टॉप कर देता हूँ। ये मैंने स्क्रिप्ट स्टॉप कर दी है,
Call end.
ठीक है, स्टॉप कर दिया। अब आप चाहें जहाँ पे ड्राइव की सभी विंडोज़ ओपन की हुई हैं आप वहाँ पे इस स्क्रिप्ट को खोल सकते हैं। ये सर्विस कंट्रोल मॉनिटर एक यहाँ से ले सकते हैं आप, कंट्रोल में जाएंगे, सर्विस कंट्रोल मॉनिटर ये होता है, ठीक है, जो मैंने यहाँ पे ओपन किया हुआ है। ठीक, इसके इस यहाँ पे जो ऑप्शन रहता है ओपन स्क्रिप्ट पे क्लिक करेंगे, जहाँ पर भी आपने उस स्क्रिप्ट को रखा हुआ है, सेव किया हुआ है, वहाँ पे चले जाएंगे। देखो यहाँ पे शॉर्ट कॉल ऑटो स्क्रिप्ट जो मैंने अभी बनाई थी उस पर क्लिक करूँगा और ओपन कर लूँगा, यानी वो स्क्रिप्ट मेरे यहाँ पर आ गई है। अब ये देख रहे होंगे ग्रीन कलर का रन स्क्रिप्ट वाला ऑप्शन आ गया है। मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा मेरी स्क्रिप्ट स्टार्ट हो जाएगी।
Call initi call attempt.
देखिए,
Call established.
ठीक है, यहाँ पे अभी सारे जितने भी आपके इवेंट्स हैं वो देख सकते हैं। कॉल स्टार्ट हुई, call initiation, dedicated mode, call attempt, call setup, call establish और कॉल एंड, ये सभी आपके जो इवेंट्स हैं यहाँ पे दिखते रहेंगे। पैरामीटर्स देखें, फ्रीक्वेंसी देख सकते हैं, बी एस आई सी देख सकते हैं, और जहाँ पर आप इस टाइम हैं वहाँ की आप लॉग फाइल भी देख सकते हैं, यहाँ पे मैप पे देख सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से आप सभी पैरामीटर्स यहाँ पे सर्च कर सकते हैं और इस ऑटोमेटिकली रिकॉर्डिंग को चला सकते हैं। देखिए यहाँ पे रिकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली चल रही है। अब आपकी ये लॉग फाइल कहाँ पर जा रही है वो कैसे पता चलेगा आपको? यहाँ पे जब आप इस वाले ऑप्शन पे स्टार्ट रिकॉर्डिंग वाले पे क्लिक करेंगे और इसमें ब्राउज में जाएंगे तो यहाँ पे दिख जाएगा कि ठीक है कि आपकी कितनी लॉग फाइल बनी है। देखिए अभी दो लॉग फाइल बनी है क्योंकि दो ही रिकॉर्डिंग मैंने की थी, कॉल दो बार ही एंड हुई थी। ठीक है, दो लॉग फाइल आपकी बन गई हैं। ठीक, इस तरीके से आप ऑटोमेटिकली स्क्रिप्ट बना सकते हैं और ड्राइव कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं अभी इस स्क्रिप्ट को यानी स्टॉप कर देता हूँ, ठीक है।
Call end.
तो आज आपने सीखा कि हम ऑटोमेटिकली जो रिकॉर्डिंग होती है उसकी स्क्रिप्ट कैसे बनाते हैं और उसे कैसे प्ले करते हैं, ठीक है। और जो आपकी लॉग फाइल होती हैं वो कैसे सेव होंगी, कहाँ पर सेव होंगी, वो आप यहाँ से पाथ सेलेक्ट कर सकते हैं, जहाँ से आप चाहें उस पाथ को सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज हमारी वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करना न भूलें। धन्यवाद।